तो दोस्तों आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ Afghani Salwar. Afghani Salwar दोस्तों बनाना बहुत ही आसान है। आप देख सकते हो मेरे पास ये जो कपड़ा है ये सवा दो मीटर मैंने कपड़ा लिया है और आप देखिए इस कपड़े को मैंने कैसे बिछा रखा है। ये देखिए कपड़ा डबल है, किनारे वाले हिस्से मेरी तरफ हैं। अब इस डबल कपड़े को आपने इस प्रकार से फोर फोल्ड कर लेना है, ये देखिए। और फोर फोल्ड करने के बाद ये देखिए जो किनारे वाले हिस्से हैं आप देख सकते हो, किनारे वाले हिस्से आपको उस तरफ रखने हैं और बाकी सारा जो बंद वाला भाग है आपको अपनी तरफ रखना है। कपड़े को आपने अच्छी तरह से इसको बिछा लेना है। तो फ्रेंड्स कपड़े को अच्छी तरह से बिछाने के बाद सबसे पहले आपको जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी वो पड़ेगी इसका मेज़रमेंट। तो दोस्तों जब भी आप Afghani Salwar बनाते हो तो केवल आपको तीन ही मेज़रमेंट की ज़रूरत पड़ती है। पहला होता है लंबाई, जो कि इस सलवार की लंबाई वो है अड़तीस इंच। दूसरी बात आती है इसकी जो मोहरी या फिर जो बॉटम होता है वो रखेंगे बारह इंच। और तीसरा जो नाप होगा दोस्तों वो होगा इसका जो हिप साइज़ होता है वो होता है अड़तीस इंच, ठीक है। अब हिप साइज़ के जो मेज़रमेंट की जरूरत पड़ती है हमें बेल्ट के लिए पड़ती है, क्योंकि हिप साइज़ के अकॉर्डिंग हम बेल्ट को रखते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले कपड़े को इस प्रकार से बिछाने के बाद ये देखिए ये किनारे वाले हिस्से देख रहे हो आप, एक दो तीन चार, ये इस प्रकार से आपको कपड़े को बिछाना है फोर फोल्ड में। एक निशान नीचे की तरफ लगाना है आपको बिल्कुल सीधा। इस निशान का मतलब फ्रेंड्स ये होता है कपड़ा कहीं से अगर छोटा बड़ा है तो इसे आप काट कर बिल्कुल बराबर कर सकते हो। ये देखिए इसको मैं काट के बराबर करके आपको दिखाता हूँ। अब दोस्तों सबसे पहले जो हमें मार्किंग लगानी है वो लगानी है इसकी लंबाई के हिसाब से। तो जब भी हम Afghani Salwar की जब कटिंग करते हैं तो Afghani Salwar में दोस्तों जो पोंचे बनते हैं हमेशा वो जो पोंचे बनते हैं वो बाहर की तरफ पलट के बनते हैं। अब वो डिपेंड आप पे करता है कि पोंचे की चौड़ाई आप कितनी बड़ी रखना चाहते हो। जनरली जो इसके पोंचे की चौड़ाई होती है दो इंच या फिर तीन इंच के करीब होती है। तो दोस्तों हम इसके नीचे के जो पोंचे बाहर की तरफ जो पलट के बनेंगे वो रखेंगे दो इंच। तो अड़तीस लंबाई है, तो जब पोंचे बाहर की तरफ पलट के बनेंगे तो यानी कि सलवार की लंबाई और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो इसलिए दोस्तों अड़तीस की जगह जो हमने लंबाई लेनी इसकी वो लेनी है दो इंच कम, वो लेनी छत्तीस इंच। तो किस प्रकार से आपको लंबाई का नाप लेना है ये देखिए, सलवार की लंबाई अड़तीस है तो अड़तीस की जगह आप लें छत्तीस इंच। ये देखिए ये छत्तीस इंच पे आपको सीधा एक निशान लगाना है। तो ये हो गई इसकी छत्तीस इंच लंबाई इस प्रकार से। क्योंकि दोस्तों दो इंच जो मैंने लंबाई कम ली है वो इसमें हम नीचे जब पहुँचे बनेंगे उसमें एडजस्ट हो जाएगी, क्योंकि दो इंच पहुँचे इसमें बाद में बढ़ के ही बनते हैं। तो ये जो लंबाई मैंने ली है वो ली है छत्तीस इंच, ठीक है। इस प्रकार से आपको मैं दोबारा दिखा देता हूँ। इसके बाद दोस्तों इसकी जो बेल्ट होगी, क्योंकि सलवार में बेल्ट तो लगनी लगनी है, तो बेल्ट की जो लंबाई हमें रखनी है जो उसकी होती है पाँच इंच या साढ़े पाँच इंच, वो छः इंच रख लेता है। एक मीडियम साइज़ की जो बेल्ट होती है वो पाँच साढ़े पाँच या छः इंच के करीब ही होती है। तो ये जो टोटल लंबाई हमने छत्तीस ली है, इसमें से आपको बेल्ट की लंबाई भी कम कर लेनी है। तो बेल्ट मान ली हम साढ़े पाँच रखते हैं, तो ये देखिए साढ़े पाँच पे एक निशान लगाएं इस प्रकार से, ये होगा इसकी बेल्ट की जो है, जो कम कर लिया हमने, यानी जो बेल्ट इसमें ऊपर जुड़ेगी, साढ़े पाँच इंच की बेल्ट जुड़ेगी, तो टोटल जो छत्तीस इंच लंबाई ली है उसमें से आपको साढ़े पाँच भी कम कर लेना है। अब दोस्तों ये जो कपड़ा बाकी बचा हुआ है इसमें से आपको सीधी कटिंग करनी है इस प्रकार से। अब फ्रेंड्स करना क्या है आपको, बहुत ही आसान जो तरीका है इसका क्रोच एरिया निकालने का। इस कपड़े को रखेंगे साइड में क्योंकि इसमें से बाद में हम बेल्ट निकाल लेंगे। तो क्रोच एरिया निकालने का जो बिल्कुल आसान तरीका वो दोस्तों ये होता है कि जनरली जो सलवार होती है उसमें जो आसन होता है चौदह इंच, पंद्रह इंच या फिर सोलह इंच के करीब आसन होता है। किसी को आसन ज़्यादा बड़ा पहनना हो तो होगा क्या इसमें दोस्तों, ये साढ़े पाँच इंच की ऊपर लगी इसमें बेल्ट, ठीक है। लेकिन जनरली जो एक आसन तैयार होता है चौदह या पंद्रह होता है, तो ये देखिए साढ़े पाँच इंच ऊपर मैंने निकाल दिया बेल्ट का, तो इसका जो आसन तैयार रखेंगे हम वो रखेंगे साढ़े चौदह। बाकी आप पंद्रह भी कर सकते हो, सोलह भी कर सकते हो, लेकिन मीडियम साइज़ साढ़े चौदह के करीब ठीक रहेगा। अब ये जो मैंने निशान लगाया साढ़े चौदह पे, यहाँ से आपको इस प्रकार से दो इंच अंदर की तरफ एक निशान लगाना है, देखें, ठीक है। इसी प्रकार से दो इंच का एक निशान आपको इधर लगाना है। इन निशानों को आपस में आपको इस प्रकार से मिलाना है और यहाँ से आपको देनी है गोलाई इस प्रकार से। ये देखिए, बस इतना सा काम करना है आपको। और ये जो निशान लगाया है इस निशान पे आपको कर लेनी है कटिंग। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से आपको बहुत आसान तरीके से इसका जो ये पार्ट है जो मैंने आपको काट के दिखा दिया, कटिंग मैंने कर ली है। अब इसके बाद दोस्तों काटेंगे इसकी बेल्ट। ये देखिए, तो बेल्ट का जो फार्मूला होता है निकालने का बहुत ही आसान है। तो दोस्तों इसका जो हिप साइज़ है वो है अड़तीस इंच, ठीक है। तो अड़तीस इस प्रकार से कपड़े को बिछाने के बाद अब देखिए बेल्ट की कटिंग मेरे को कैसे करनी है। अड़तीस का आधा कितना होता है, अड़तीस का आधा होता है उन्नीस इंच। ये उन्नीस इंच पे आपको निशान लगाना है, ठीक है। और इसमें आपको चार इंच प्लस कर लेना है। ये देखिए इस प्रकार से आपको बेल्ट की जो टोटल लंबाई रखनी है ये हो गई कितनी, जो भी हिप साइज़ आपका होता है हिप साइज़ का आपको आधा करके उसमें चार इंच प्लस करना है। जैसे अड़तीस का आधा कितना होता है उन्नीस, और चार इंच इसमें आप प्लस कर दें, ये हो गई टोटल इसकी बेल्ट की इस प्रकार से लंबाई। अब बेल्ट की जो चौड़ाई टोटल कितनी रखनी है आपको, उसके लिए दोस्तों इस प्रकार से कपड़े को रखें। ये देखिए साढ़े पाँच इंच की हमें टोटल क्या चाहिए, बेल्ट तैयार, ठीक है। इसके अलावा ऊपर इसमें फोल्ड करने के लिए हमें जो कपड़ा चाहिए एक्स्ट्रा वो चाहिए दो इंच। कितना हो गया ये, ये हो गया साढ़े सात। लेकिन हमें टोटल बेल्ट लेनी कितनी है, वो लेनी आठ इंच की, क्योंकि इस बेल्ट को जब आप उसके साथ जोड़ेंगे तो आधा इंच उसमें भी चला जाएगा। तो कुल मिला के आपको जो बेल्ट लेनी है वो लेनी आठ इंच चौड़ी इस प्रकार से। ये हो गई इसकी बेल्ट। अब इसको बिल्कुल सीधा इस प्रकार से निशान को मिलाएं आठ इंच वाले को। तो फ्रेंड्स ये है जो इस प्रकार से आपको बेल्ट की कटिंग करनी है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो सलवार की जो है कटिंग मैंने कर ली है, जिसे हम Afghani Salwar बोलते हैं। ये ऊपर वाला पार्ट है इसका बेल्ट का, ठीक है। अब मैं आपको एक बार नाप के दिखाता हूँ किस प्रकार से सारा सिस्टम इसका होगा। ये देखिए बेल्ट इसमें इस प्रकार से जुड़ जाएगी, आधा इंच मार्जिन इधर जाएगा, आधा इंच मार्जिन इसमें इधर चला जाएगा, ठीक है। दो इंच इसमें ऊपर से फोल्ड हो जाएगा। अब मैं आपको इसकी लंबाई नाप के दिखाता हूँ। आ रही है देखिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक जो टोटल लंबाई आ रही है वो आ रही है छत्तीस इंच, ठीक है। हमें लंबाई चाहिए अड़तीस, लेकिन दोस्तों दो इंच का इसमें नीचे जो पोंचा बनेगा बाहर की तरफ फोल्ड होके, तो इस प्रकार से टोटल लंबाई इसकी है तैयार, हमें अड़तीस इंच तैयार मिलेगी। तो दोस्तों कटिंग मैंने कर ली है। अब कटिंग करने के बाद हमें जो मेन काम करना है इसका, सबसे पहले इसको कैसे इसकी स्टार्टिंग करनी है, तो ये देखिए, ये जो हिस्से आप देख सकते हो, इन हिस्से में दोस्तों हमें लगानी है प्लेट्स। प्लेट्स लगाना बिल्कुल आसान है। ये देखिए, आपको नीचे वाला पार्ट उठाना है और यहाँ से आपको इस प्रकार से एक प्लेट उठानी है, ये देखें। और इस प्लेट को दोस्तों बिल्कुल यहाँ से स्टार्ट नहीं करना, आपको थोड़ा सा गैप देना है यहाँ से, लगभग एक इंच या डेढ़ इंच का, और बहुत आसान तरीके से आपको इसमें इस प्रकार से प्लेट्स लगानी है। देखें, प्लेट लगाते समय आपको जो ध्यान रखना है, प्लेटों की दूरी थोड़ी बराबर ही रखें, एकदम इक्वल होनी चाहिए, और केवल आपको एक अंदाजे से ये प्लेट्स लगानी है। और प्लेट्स किस हद तक लगानी है, किस दायरे में लगानी है, उसके लिए दोस्तों बिल्कुल सिंपल तरीका यह है, हमें नीचे का जो बॉटम इसका है वो चाहिए बारह इंच तैयार। तो बारह इंच तो हमें इसका बॉटम चाहिए और थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन चाहिए, तो लगभग चौदह इंच का हमें पूरा इस कपड़े को कवर करना है। चौदह इंच में एक एक इंच का मार्जिन हो जाएगा और बारह इंच का टोटल बॉटम हो जाएगा। इस प्रकार से आपको प्लेट्स लगानी है। देखिए आपको ये जो प्लेट्स कैसे लगानी है मैं लगा के दिखाता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए, पहली प्लेट आपको इस प्रकार से उठानी है और यहाँ से आपको लगभग डेढ़ इंच की दूरी पर ये प्लेट लगानी है इस तरह से, ठीक है। पहली प्लेट मैंने लगा ली है, इसके बाद आपको दूसरी प्लेट उठानी है। बस प्लेट लगाते समय ये ध्यान रखना है कि प्लेटों की जो दूरी है बिल्कुल बराबर रखें, इनमें गैप ज़्यादा ना हो। इस प्रकार से दो प्लेट मैंने लगा ली है। तीसरी प्लेट आपको उठानी है। ये देखिए दोस्तों, तीन प्लेट मैंने लगाई है। इसी प्रकार से चौथी, पांचवी, छठी, जितनी भी आपके प्लेट लगानी है, प्लेट लगाते समय बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि सारा का सारा जो कपड़ा था ये वाला, इस कपड़े को हमने कवर करना है। चौदह, साढ़े चौदह या पंद्रह इंच में आप कवर कर सकते हो, क्योंकि बारह इंच बॉटम रखना है, बाकी जो कपड़ा होगा साइड से बचा हुआ वो एक्स्ट्रा मार्जिन में आ जाएगा। ये देखिए इस प्रकार से केवल एक अंदाजे से ही ये प्लेटें लगाई जाती हैं, जैसे मैं आपको लगा के दिखा रहा हूँ। और ये सारी प्लेट्स लगाने के बाद फिर हम नापते हैं कि टोटल कितने के अंदर ये सारा कपड़ा हमारा कवर हो चुका है। प्लेट जो मैं डाल रहा हूँ लगभग ये देखिए एक इंच के करीब प्लेट डाल रहा हूँ मैं। आप इस तरह से भी नाप सकते हो। ये देखिए यहाँ से इंच टेप को रखें, ठीक है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक देखें कितना आ रहा है ये, ये लगभग यहाँ से लेकर यहाँ तक आ रहा है सोलह इंच और हमें चाहिए चौदह इंच, ठीक है। तो ये देखिए इस प्रकार से। अब यहाँ पर एक प्लेट और डालेंगे। और फ्रेंड्स इस प्रकार से प्लेट लगाने के बाद अब मैं आपको नाप के दिखाता हूँ कि यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना है ये। ये है दोस्तों लगभग आप देखें साढ़े चौदह पौने पंद्रह के बीच में, तो कोई दिक्कत नहीं, इतना भी चल जाएगा, क्योंकि हमें साइड से जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा है ये मार्ज हमारा मार्जिन में आ जाएगा और बारह इंच का बॉटम तैयार हो जाएगा। दोनों ही पार्ट में आपको इस प्रकार से प्लेट लगानी है जैसे मैंने आपको लगा के दिखाई है। दोस्तों प्लेट लगाने के बाद फिर जो अगला काम होगा वो होगा इनकी प्रेस का। इसको पहले अच्छी तरह से प्रेस कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों बनने के बाद जब आप प्रेस करोगे तो दिक्कत आती है, इसलिए इसको पहले हम प्रेस करके आपको दिखाते हैं।
तो फ्रेंड्स ये जो मैंने प्लेट्स लगाई हैं, अब देखिए इनकी प्रेस आपको क्यों करनी है और कैसे करनी है। पहली बात तो दोस्तों ये मैं बताता हूँ कि इनकी प्रेस करनी क्यों है। और दोस्तों ये देखिए प्रेस ऐसे करनी है, और इनकी प्रेस करने का कारण ये है कि अगर जब आप पूरी सलवार को बना लेते हो तो सलवार पूरी बनाने के बाद ना प्रेस करने में बहुत प्रॉब्लम आती है, इसलिए इनकी प्रेस करनी ज़रूरी है ताकि बाद में हमें कोई प्रॉब्लम ना आए। और दूसरी बात यह कि आपको प्रेस कहाँ तक करनी है, ये नहीं कि पूरी ऊपर तक आपको प्रेस करनी है, सिर्फ नीचे से आपको 10 या फिर 12 इंच तक ही आपको उनकी प्रेस करनी है। देखिए इस तरह से आप देख सकते हो 10-12 इंच तक ही प्रेस करें, पूरा ऊपर तक प्रेस करने की जरूरत नहीं है। ये देखिए बिल्कुल बराबर बराबर पकड़ें और इस तरह से जैसे हम क्रीज जमाते हैं उसी प्रकार से एक एक प्लेट को उठाते हुए आपको इस प्रकार से सारी सारी प्रेस कर लेनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से मैं सारे सारी जो नीचे प्लेट्स लगाई थी सारी प्लेट्स को मैंने प्रेस कर लिया है दोनों ही पार्ट्स में, इधर भी और इधर भी। आप देख सकते हो इस प्रकार से इनकी मैंने प्रेस कर ली है। प्रेस करने के बाद दोस्तों अब जो इसका अगला काम है वो है नीचे पोंचे बनाने का। तो पोंचे बनाने के लिए आप देख सकते हो ये मैंने पोंचे लिए हैं चौड़े, जितने भी चौड़े आप रखना चाहते हो मैंने लिए हैं 2 इंच चौड़े। अब दोस्तों इसको बनाना, इसको लगाना बहुत आसान है। इसके लिए आपको करना क्या है, ये 2 पोंचे हैं तो आपको 2 कपड़े लेने इस प्रकार से, ठीक है। और इसको बनाने का जो तरीका है देखिए इसको इस प्रकार से रखना है बुकरम को, इधर से आपको लगानी है सिलाई बिल्कुल सीधी। ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों ये जो पोंचा है आपका कुछ इस प्रकार से अंदर की तरफ आपको फोल्ड करना होगा। फोल्ड करने के बाद दोस्तों इधर की तरफ आपको आधा इंच मार्जिन छोड़ना होगा। ये मार्जिन इसके साथ इस प्रकार से अटैच होगा और ये जो पोंचा आपने आप बढ़कर 2 इंच इस जो हमने लंबाई कम ली थी इसके अंदर एडजस्ट हो जाएगा। ये सारा का सारा जो प्रोसीजर मैं आपको दिखाता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए किस प्रकार से आपको सिलाई लगानी है। इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है, आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इसको फोल्ड कर दें। फ्रेंड्स ये सिलाई लगाने के बाद अब देखिए आपको इस कपड़े को या बुकरम को इस प्रकार से अंदर की तरफ फोल्ड करना है। अब आपको एक सिलाई लगानी है इस जगह पर, ये देखिए। अब फ्रेंड्स ये देखिए आपको ये जो कपड़ा दिख रहा है ना ये वाला एक्स्ट्रा, यहाँ से आपको कपड़े की कटिंग करनी है। सिर्फ इधर से आपको आधा इंच के करीब ही कपड़ा रखना है, ये देखिए इस तरह से। अब दोस्तों लगभग पोंचा हमारा तैयार है। अब इस पोंचे को अटैच कैसे करना है ये देखिए आप देख सकते हैं इधर मैंने प्रेस तो इसकी करी ली थी पहले, ये जो जितनी भी इसकी प्लेट्स मैंने लगाई थी। अब ये देखिए ये आपको दिख रहा होगा पोंचा, इसको हमने इस प्रकार से लगाना है। तो इसको आपने इस प्रकार से रखना है, ये देखें, ठीक है। और आपको इस प्रकार से सिलाई लगानी है, यानी कि ये जो कपड़ा है जो आधा इंच मैंने इधर से एक्स्ट्रा लिया है इसको इसके साथ आपको अटैच करना है। इस प्रकार से, से आपको सिलाई लगानी है। ये देखें आधा इंच का मार्जिन लेते हुए। अब फ्रेंड्स ये देखिए ये जो पोंचा है आपका इस प्रकार से आपको नज़र आ रहा होगा। अब सारा का सारा जो ये जो मार्जिन अंदर चला जाएगा। अब आपको जो सिलाई लगानी है मार्जिन को अंदर करते हुए यहाँ पर किनारे पर लगानी है सिलाई इस तरह से।
फ्रेंड्स, सिलाई लगाने के बाद ये जो नीचे का एक्स्ट्रा कपड़ा इसकी आप कटिंग कर लें। इधर से कोई एक्स्ट्रा कपड़ा आपको नज़र आ रहा हो उसकी भी आप कटिंग कर लें। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि ये जो मैंने पोंचा इसमें नीचे बनाया है, ठीक है, टोटल जो कपड़ा है ये कितना है आपको मैं नाप के दिखाता हूँ। यहाँ से लेकर यहाँ तक लगभग साढ़े चौदह इंच है। इसको जब मैं इस प्रकार से फोल्ड करूँगा तो हमें बारह इंच का बॉटम रखना, बाकी कपड़ा एक्स्ट्रा हमारा रहेगा। कभी लूज़ करना हो तो थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा इसलिए हम इसमें छोड़ते हैं। तो दोस्तों जिस तरह से ये पोंचा मैंने बनाया है इसी प्रकार से आपको दूसरा भी पोंचा बना लेना है। अगर आप चाहें तो दोस्तों जैसे इसमें मैंने सेम कलर का कपड़ा यूज़ करा है, आप चाहें तो इसमें कुछ कंट्रास्ट में भी पोंचे को बना सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से दूसरे पोंचा भी आपको बना लेना है। इसके बाद इसका जो अगला प्रोसीजर वो मैं आपको समझाता हूँ काउंटर पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से ये जो हमारे पोंचे का काम नीचे का जो पार्ट है ये मैंने रेडी कर लिए हैं। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसको एक पार्ट को आपने इस प्रकार से रखना है बिल्कुल सीधा। ये देखिए ये पोंचे वाला हिस्सा नीचे और ये जो क्रोच एरिया वाला हिस्सा है आपको इसको इस प्रकार से रखना है। अब इसके ऊपर आपको रखना है दूसरा वाला हिस्सा, ये देखिए इस तरह से, ठीक है, आप देख सकते हो कैसे इसको मैं रख रहा हूँ। अब आपको इसके जो आसन की सिलाई है जिसे हम क्रोच एरिया की सिलाई बोलते हैं वो सिलाई को लगाना है। यहाँ से इसको पकड़ें, सीधी सिलाई लगा दें। इसी प्रकार से आपको इधर से पकड़ते हुए सीधी सिलाई लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए क्रोच एरिया की सिलाई लगाने के बाद इसका लुक कुछ इस प्रकार से आपको नज़र आएगा। तो दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि ये जो सलवार है इसको मैं बना रहा हूँ बेल्ट वाला। अगर आप चाहें बिना बेल्ट की भी सलवार को बना सकते हो, कुछ उसका लुक इस प्रकार से नज़र आपको आएगा। लेकिन दोस्तों हमें इसमें बेल्ट लगानी है। तो बेल्ट लगाने से पहले दोस्तों ये देखिए नीचे से आपको इसको 12 इंच नाप लेना है। जैसे हम नॉर्मल सलवार के पोंचे की सिलाई लगाते हैं, 12 इंच इसको नापने के बाद सीधे यहाँ से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है। क्रोच एरिया को मिलाते हुए नीचे से आपको 12 इंच पे जो आपको रखना है, क्योंकि 12 इंच का बॉटम है, इसको बिल्कुल बराबर पकड़ते हुए जहाँ पर भी आपका 12 इंच पर निशान आ रहा हो इसमें आप चौक से निशान लगा लें, जैसा कि मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। ये देखिए छः दूनी बारह, तो यहाँ पर आपको सिलाई को ख़त्म कर लेना है। तो फ्रेंड्स क्रोच एरिया की सिलाई लगाने के बाद इसको मैंने सलवार को सीधा कर लिया है। नीचे से आप इसका लुक देख सकते हो कुछ इस प्रकार से, क्योंकि दोस्तों ये देखिए प्लेट्स थी जो मैंने पहले इसलिए प्रेस कर ली थी, अगर आप इनकी बाद में प्रेस करते हो तो दिक्कत आती है, इसलिए पहले ही इनको प्रेस कर लें। अब दोस्तों इसका जो लास्ट काम है वो रह गया इसमें बेल्ट लगाने का। तो दोस्तों बेल्ट लगाना बिल्कुल आसान है। बेल्ट ऑलरेडी मैंने इसकी बना ली है, आप देख सकते हो कि बेल्ट में एक तरफ से जगह छोड़ी जाती है नाड़ा डालने के लिए। तो इस प्रकार से आपको बेल्ट बना लेनी है। बेल्ट बनाने के बाद बेल्ट को लगाना बिल्कुल आसान है। उसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको देखिए पीछे वाला हिस्सा कोई भी रख सकते हो, क्योंकि आगे पीछे एक जैसे हैं दोनों हैं। आपको पीछे वाले हिस्से में इसमें सिर्फ दो प्लेट्स लगानी है, एक प्लेट इधर और एक प्लेट आपको इधर लगानी है। प्लेटों का जो मार्जिन है आपको लगभग एक एक इंच का रखना है। इसके बाद दोस्तों इसका अलग प्रोसीजर मैं बताऊंगा। तो फ्रेंड्स पीछे ये जो मैंने प्लेट्स लगाई हैं, ये प्लेट्स लगाने के बाद इसको रखते हैं साइड में। अब आते हैं बेल्ट पर। तो दोस्तों बेल्ट का ये जो आगे वाला हिस्सा है ना, आप देख सकते हो जिसमें नाड़ा डालना है। अब आगे वाले हिस्से में आपको बिल्कुल सेंटर में ये देखिए, ये इसका पीछे का हिस्सा है, आप देख सकते हो, और ये आगे का हिस्सा है। तो आपको आगे वाले हिस्से में ये देखिए आठ इंच इधर ठीक है। और आठ इंच आपको इधर एक निशान लगाना है। इस निशान का मतलब दोस्तों ये है कि हमें जो प्लेट्स लगानी है ये आठ इंच के दायरे के अंदर ही लगानी है। तो दोस्तों प्लेट लगाने के लिए आपको करना क्या है, अब देखिए बहुत आसान तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। ये जो प्लेट्स मैंने लगाई ना, आप देख सकते हो सिर्फ एक हिस्से में मैंने प्लेट्स लगाई पीछे वाले में। तो इस जगह पर आपको रखना पीछे वाला हिस्सा किसका, बेल्ट का। तो बेल्ट का पीछे का हिस्सा कौन सा है, ये वाला, जिसमें नाड़ा डालने की जगह नहीं होती। तो दोस्तों जिसमें नाड़ा डालने की जगह होती है वो होता है फ्रंट वाला हिस्सा, और जिसमें नाड़ा नहीं डलता वो है हमारा बैक वाला पार्ट। तो आपको बैक वाले पार्ट को मिलाना है किस वाले हिस्से के साथ, इस वाले हिस्से से मिलाना है जो हमने पीछे प्लेट लगाई है। तो यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है इस तरह से। देखें आप देख सकते हो यहाँ से आपको स्टार्ट करनी है सिलाई, और ये सिलाई आपको लगानी कहाँ तक है, ये देखिए इस तरह से लेकर आना है इसको, ठीक है। और ये जो बेल्ट में मैंने निशान लगाया ना आठ इंच का, आप देखें यहाँ तक, यहाँ तक आपको सिलाई लगानी है। और बाकी के जितना भी कपड़ा है इस सारे कपड़े को आपको कवर किस में करना है, ये सिर्फ आठ इंच के जो कपड़ा रहेगा ना सेंटर से, इसमें आपको कवर करके सिलाई लगानी है। फ्रेंड्स अब जितना भी कपड़ा है ये वाला, इस सारे कपड़े को आपको कवर करना है किसमें, आठ इंच के दायरे में। इस प्रकार से आपको प्लेट्स लगानी है। ये देखें प्लेट्स का जो मुंह है आपको इस तरफ करना है, जिस तरह इसको मैं मेरी तरफ कर रहा हूँ, आप देखें। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो, ये जो प्लेट्स थी मैंने यहाँ से स्टार्ट करी थी और ये सेंटर से सेंटर का मैंने मिला लिया है। अब इसी तरह से आपको ये जो बाकी का जो प्लेट है इसी प्रकार से लगानी है, जैसा कि मैं आपको बता ही रहा हूँ। ये देखिए यहाँ से आपको जो है यहाँ तक बिल्कुल सीधी सिलाई आएगी, ठीक है। सीधी सिलाई आपकी आएगी कहाँ तक, ये जो निशान लग रहा है इसमें आठ इंच तक का। बाकी सारा का सारा जो कपड़ा है वो है आपका प्लेट्स का, वो सारा का सारा आपको कवर करना है। तो दोस्तों ये जो प्लेट थी ना ये वाली, इनका मुंह मैंने इस तरफ रखा था, लेकिन अब जो आपको प्लेट लगानी है इनका मुंह आपको उस तरफ इस ये रखना है। ये देखें इस चीज़ का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा, प्लेटों का जो मुँह एक तरफ नहीं होना चाहिए। और प्लेटें आपको जो लगानी है सारी की सारी आठ इंच के दायरे में ही लगानी है। ये जो निशान हमने लगाया है ये देखें इस तरह से कपड़े को उठाएं, आप इसे इस प्रकार से भी चेक कर सकते हो। ये देखिए पीछे से इसको पकड़ कर लाएं, कपड़े को दोनों को एक साथ पकड़ते हुए, और क्योंकि हमें ये देखिए आठ इंच तक इसको बिल्कुल बराबर रखना है। और ये इतना जो कपड़ा बच रहा है इस बचे हुए कपड़े को सारे के सब सारे को हमने यहाँ पर कवर करना है इस तरह से। कपड़ा जो सारा का सारा मैंने कवर कर लिया है और सीधी सिलाई आपको इस प्रकार से लगानी है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से जो प्लेट है वो सारी की सारी बेल्ट इसके अंदर मैंने एडजस्ट कर ली है। इसको मैं थोड़ा सा सीधा करके आपको एक बार दिखा देता हूँ, इसका लुक कुछ किस प्रकार से आपको नज़र आएगा। ये देखिए तो फ्रेंड्स ये जो है नाड़े वाली जो जगह है ये आगे वाला हिस्सा है इसका। इधर से आठ इंच में मैंने निशान लगाया था, एक निशान में इधर लगाया था और ये सिर्फ दो प्लेट पीछे वाले हिस्से में आपको लगानी होती हैं। इसके बाद दोस्तों इसमें करना क्या होता है, आपको एक सिलाई लगानी है यहाँ पर। आप चाहे किनारे के लगा सकते हो, आप चाहे तो आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसमें सिलाई लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स बेल्ट लगाने के बाद इसका जो लुक कुछ इस प्रकार से नज़र आएगा। हालांकि अभी आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन दोस्तों पहनने के बाद ये जो सलवार है बहुत ही शानदार इसका लुक आता है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.